हम सभी के दिमाग में कई बार इस्ट्रेस एंजाइटी और डिस्ट्रेशन की वज़ा से चाउस और डिस्ट्रेक्शन हो जाते हैं जिसके कारण हम अपने डेली टास्कों कम्प्लीट नहीं कर पाते हैं कुछ ऐसे टिप्स जिनसे हम अपने दिमाग को शांत रख सकते हैं इसलिए पूरा वीडियो जरूर देखें क्योंकि दिमाग हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेट है तो चलिए शुरू करते हैं पहला मेडिटेशन मेडिटेशन एक बहुत ही इफेक्टिव तरीका है अपने दिमाग को शांत रखने का जब हम मेडिटेशन करते हैं तो हमारा फोकस हमारे भीड पर रहता है जिसके कारण हमारे दिमाग में इस्ट्रेस और एंजाइटी कम हो जाते हैं दूसरा एक्सरसाइज, एक्सरसाइज करने से हमारा दिमाग रिलाक्स हो जाता है और हमारा स्ट्रेस लेवल कम हो जाता है एक्सरसाइज करने से इंडॉर्फिन डिलीज होते हैं जो हमारे दिमाग और बाडी के लिए बहुत बेनिफीशल होते हैं फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक और शेयर करके जादर लोग तक पहुचाने में हमारी मदद करें तीसरा हेल्दी डाइट एक हेल्दी डाइट अपने दिमाग को शान्त रखने के लिए बहुत इंपोर्टन्ट है जंक फूड और प्रोसेस फूड से दूर रहें और अपने डाइट में फूट्स, वेजिटेबल्स, नेट्स और वूल ग्रेंज जैसे हल्दी फूट्स को शामिल करें चौथा, स्लिप अच्छी नीन लेना भी बहुत इंपोर्टन्ट है अपने दिमाग को शान्त रखने के लिए कम से कम साथ आठ घंटे की नीन लेना बहुत ज़रूरी है नीन पूई होने से हमारा दिमाग और बॉडी रिलैक्स हो जाता है हम अपने डेरी टास्क को बेटर तजिके से कम्प्लीट कर सकते हैं इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें इससे आप हमें अच्छे वीडियो बनाने में मदद कर सकते हैं पाचवा पॉजिटिव थिंकिंग पॉजिटिव थिंकिंग अपने दिमाग को शान्त रखने के लिए बहुत इंपॉर्टन्ट है निगेटिव थौट से दूर रहे और अपने दिमाग में पॉजिटिव थिंकिंग से हमारा दिमाग और मूड अपलिफ्ट हो जाता है और हम अपने डेरी टास्क को बेटर तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं तो ये थे कुछ टिप्स जिनसे हम अपने दिमाग को शान्त रख सकते हैं वीडियो कैसी लगी कॉमेंट में रेटिक जरूर दे और वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए क्योंकि यूटूब का दिमाग मतलब अल्गरितम तभी ठीक से काम करता है फ्रेंड्स हम सभी चाहते हैं कि हमारा दिमाग तेज़ से लें जिससे हम अपने डेरी टास्क को आसानी से कंप्लीट कर सकें कुछ ऐसे कारण जिनसे हमारा दिमाग खराब हो सकता है जानने के लिए ये वीडियो जरूर देखिए